Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आपकी WordPress website का password आपसे लॉस्ट हो जाता है या आप उसे भूल जाते हैं या आपको याद नहीं आ रहा है कि आपने क्या जनरेट किया था, तो आप उसे कैसे रीसेट कर सकते हैं, तो उसकी मैं स्टेप बाय स्टेप गाइड बताऊंगी। तो सबसे पहले आप अपने login page पे आ जाते हैं। login page पे आने के बाद आप लॉस्ट योर password का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप लॉस्ट योर password का ऑप्शन क्लिक करते हैं तो आप, आपके पास एक पेज ओपन होके आ जाएगा जिसमें एक फॉर्म होगा जो आपसे कहेगा आप अपना username या फिर email एड्रेस यहाँ पे इंटर करें। तो आप अपनी email एड्रेस जो आपने WordPress इंस्टॉल करने के टाइम पे डाली थी, यूज़ की थी, उसे आप यहाँ पे इंटर करें। मैंने जो करी थी मैं वो इंटर करके इसे आगे फॉरवर्ड करती हूँ। इसे इंटर करने के बाद आप एक रीसेट बटन जो नीचे आपको दिख रहा है reset password, उस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप रीसेट पे क्लिक करते हैं तो आपके पास एक ऑप्शन आ जाएगा, एक message, password reset email has been sent, यानी कि एक आपकी ईमेल पे लिंक चला गया है जिसके थ्रू आप अपना password reset कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं अपना ईमेल बॉक्स ओपन करती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास एक मेल आ गई है जिस पे password reset रिक्वेस्ट है मेरे ब्लॉग को रीसेट करने के लिए। तो मैं इसे ओपन करूँगी। ओपन करने के बाद देखें इसमें click here to reset your password का ऑप्शन आ रहा है। इस लिंक पे हम क्लिक करेंगे। अब आपके पास एक फॉर्म ओपन होके आ गया है जिसमें आप अपना नया password डालेंगे। इसके बाद आप सेव बटन पे क्लिक कर देंगे। सेव बटन पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे password सक्सेसफुली रीसेट हो गया और मेरे पास मैसेज भी आ गया, your password has been reset successfully. इसके बाद हम अपने एडमिन डैशबोर्ड पे आएंगे और इसे लॉगिन करके देखेंगे कि हमारा न्यू password वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। login डैशबोर्ड पे आने के बाद हम अपना यहाँ पे username और पास, न्यू password एंटर करेंगे।
तो गाइज़ आप देख सकते हैं मेरा डैशबोर्ड सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका है। तो ये था मेरा फर्स्ट पार्ट। इसके बाद मैं सेकंड पार्ट में आपको बताती हूँ कि दूसरा मेथड क्या होता है password को reset करने का। फ्रेंड्स, सेकंड स्टेप है आपकी website के password को reset करने का। उसके लिए आपको अपने Cpanel में लॉगिन करना होगा, जो भी आपका डोमेन का Cpanel होगा। उसे लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है WordPress. देन आपको WordPress manager by Softaculos पे क्लिक करना होगा। इसके बाद जिस भी यूआरएल का, यानी कि यहाँ पे मेरे इस डोमेन पे दो WordPress इंस्टॉल्ड हैं, लेकिन मुझे स्लैश डेमो के password को reset करना है, तो जिस भी यूआरएल के WordPress के password को आपको reset करना होगा उस पर आप जाके मैनेज यूज़र्स पे क्लिक करेंगे। देन यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस दिखाई देंगे, पहला change password and second add user. लेकिन आपको यहाँ पे अपना password चेंज करना है तो सबसे पहले आपको अपना username सेलेक्ट करना होगा जिसके लिए भी आपको password चेंज करना है। तो मेरा username डेमो है तो मैं उसे यहाँ पे क्लिक करती हूँ और अपने नए password को यहाँ पे मैं इंसर्ट करूँगी। password डालने के बाद आपको सेव बटन पे क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं एक मैसेज जनरेट हो गया है, password चेंज सक्सेसफुली। देन मैं अब चेक करती हूँ कि मैंने जो अभी यहाँ पे password चेंज किया है उसे लॉगिन करने पे वो वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो इसके लिए आप इसे यहाँ पे क्लोज़ करके अपनी वापस website के एडमिन पैनल पे जाएंगे। यहाँ पे आप अपना username और password इंटर करेंगे जो आपने अभी नया बनाया है। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरा सेकेंड पार्ट भी कंप्लीट हो गया है। मैंने जो Cpanel से password बनाया था वो भी सक्सेसफुली यहाँ पे वर्क कर रहा है। तो ये दो स्टेप हो गए अपने password को फॉरगॉट करने के या फिर reset करने के। सो, आज के लिए इतना ही।
सो, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। तब तक के लिए बाय बाय।